Hello to all of you. आज मैं आपको screen printing के बारे में बताऊंगी कि screen printing कैसे होती है और इस पर अगर आपको वर्क करना है तो आप कैसे वर्क कर सकते हैं। और जो क्वेश्चन एग्ज़ाम में आते हैं screen printing के बारे में वो भी आपको बताए जाएंगे आज इसी वीडियो में। तो स्टार्ट करते हैं कि स्क्रीन मुद्रण वर्तमान में यह प्रिंटिंग की एक महत्वपूर्ण विधि है। इसको सेरीग्राफी और पोरस सरफेस प्रिंटिंग के नाम से भी जाना जाता है। इसमें सिल्क या लाइनोन का एक महीन कपड़ा जिसमें जाली मैस होता है लकड़ी के फ्रेम के ऊपर कस देते हैं। जो पहला क्वेश्चन कि सेरीग्राफी को और क्या कहा जा सकता है? सिल्क स्क्रीन मुद्रण, पोरस सरफेस और एक है स्टेशनल स्टेशनल ये बोला जाता है। और जिसमें क्वेश्चन इसमें दूसरा है कि इसमें जो कपड़ा यूज़ होता है screen printing में वो कौन सा होता है? एक तो सिल्क और लाइनोन का कपड़ा यूज़ होता है, लेकिन लाइनोन का कपड़ा ज़्यादा अच्छा रहता है इसमें, इसीलिए इसे सिल्क screen printing कहते हैं। यह स्क्रीन छिद्रों जाली की सघनता के आधार पर विभिन्न प्रकार की होती है। अब इसमें जो कपड़ा यूज़ होता है उस कपड़े की क्वालिटी के बारे में बताते हैं कि उस कपड़े का जो मैस होता है उसे मैस बोलते हैं, उसकी क्वालिटी के बारे में जानते हैं। जो 50 मैस होता है, अगर आपको प्रिंटिंग में मोटी छपाई चाहिए, आपको मोटी छपाई, मान लिया आपको मोटा मोटा वर्क करना है और आपको मोटी छपाई चाहिए प्रिंटिंग में, तो आप कम कम नंबर के कपड़े का यूज़ करेंगे, यानी कि 50 मैस का यूज़ करेंगे। इसमें 80 मैस भी होता है, 120 मैस होता है, 140 मैस का भी कपड़ा होता है और 220 मैस का। तो अगर आपको अच्छी प्रिंटिंग चाहिए, यानी कि बहुत ही फिनिशिंग और बारीक वर्क चाहिए, बहुत ही बारीक वर्क काम चाहिए, तो अच्छी प्रिंटिंग के लिए ज़्यादा मैस नंबर के कपड़े का प्रयोग करते हैं। और ज़्यादा मैस नंबर का कपड़ा है 220 मैस का। अगर आपको अच्छा वर्क चाहिए तो 220 मैस के कपड़े का यूज़ करना चाहिए, करना पड़ेगा। और आपको मोटी प्रिंटिंग के लिए कपड़ा कपड़ा अगर आपको मोटी प्रिंटिंग करनी है तो आपको 50 मैस के नंबर के कपड़े का प्रयोग करना होगा। तो ये मैस थे। सिल्क screen printing का विकास स्टेशनल के आधार पर होता है। देखो सेरीग्राफी में जो ये स्टेशनल भी होता है, इसी से इसका स्टार्ट हुआ था। स्टेशनल को कोई नहीं जानता ज़्यादा, सिल्क स्क्रीन सबको ज़्यादा सिल्क स्क्रीन के बारे में पता है क्योंकि सिल्क स्क्रीन ज़्यादा फेमस वर्ड हो रहा है और स्क्रीन मुद्रण। लेकिन स्टेशनल भी एक वर्ड है, इसको ही screen printing बोलते हैं। तो screen printing का विकास स्टेशनल के आधार पर हुआ था। प्राचीन काल में भी स्टेशनल का प्रयोग छपाई के लिए किया जाता है। इस विधि की खोज, जो ये इसकी जो खोज हुई थी वो मिस्रवासियों ने की थी। आधुनिक समय में सत्रहवीं से अठारहवीं शताब्दी इसका प्रयोग फ्रांस और इंग्लैंड के लोग वॉलपेपर पर मुद्रण के लिए करते हैं। 1914 में पिल्सबर्थ ने इस पद्धति का प्रयोग बहुरंगी छपाई के लिए किया। 1940 में अमेरिका की नेशनल सैरीग्राफी सोसाइटी की एक प्रदर्शनी के द्वारा इसको एक नया स्वरूप प्राप्त हुआ और यह विश्व के अनेक भागों में इस मुद्रण तकनीकी का प्रयोग किया जाने लगा था। अब आपसे बात करते हैं कि जो सिल्क स्क्रीन वर्क है वो कैसे कैसे क्या प्रोसीजर है, पहले क्या करना होता है, वो वो मैं आपको बताती हूँ कि सिल्क screen printing का जो वर्क है वो कैसे कैसे होता है। तो सबसे पहले सिल्क screen printing में सर्वप्रथम लकड़ी के एक फ्रेम चौखटे पर महीन कपड़ा जो प्राय लाइलोन का बना होता है, लाइलोन का कपड़ा, लाइलोन का जो कपड़ा है वो सबसे ज़्यादा screen printing में यूज़ होता है, को किलो के द्वारा फ्रेम के ऊपर अच्छी तरह जकड़ कस देते हैं। इस प्रकार से स्क्रीन फ्रेम का निर्माण होता है। अब इस पर सुपर कोट, उस पर ने सुपर कोट किया जाता है जिसको बाइक्रोमेट बोलते हैं, वो किया जाता है। वो वाइट कलर का होता है बाइक्रोमेट, जो screen printing के ऊपर किया जाता है। जो बाइक्रो बाइक्रोमेट का घोल होता है उसको हम एक अनुपात दस की मात्रा में हम उसका यूज़ कर सकते हैं, एक अनुपात दस में। स्क्रीन पर पोत देते हैं, उसको ऐसे लगा देते हैं, पर वहाँ नहीं लगाना है जहाँ पे डिज़ाइन बना हुआ है। डिज़ाइन जैसा आपने फ्लावर बना लिया और फ्लावर के चारों तरफ वो आपने कलर किया है, और फिर जब आप कलर लगाओगे और फिर जो वाइपर होता है उसको ऐसा आप कलर खींचोगे तो जो फ्लावर बना हुआ है वो फ्लावर आपके कपड़े पे आ जाएगा और वर्क सुंदर लगता है। ये वर्क बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है। लेपित करने के पश्चात स्क्रीन प्रकाश संवेदनशील हो जाती है। इसके पश्चात जो फ्रेम पर डिज़ाइन का फिल्म पॉजिटिव रखकर इसे प्रकाश से एक्सपोज कर लिया जाता है। एक्सपोज करने से डिज़ाइन के काले जो हिस्से हैं मुद्रण क्षेत्र से प्रकाश नहीं निकल पाता और खाली जो हिस्सा होता है अमुद्रण क्षेत्र से प्रकाश निकलकर फ्रेम पर लगे घोल को कड़ा एक्सपोज कर देता है। अब इस फ्रेम को पानी में घोलने से डिज़ाइन का जो मुद्रण हिस्सा है वो अनएक्सपोज्ड एरिया जो प्रकाश से एक्सपोज नहीं हुआ धुल जाता है और जिस हिस्से पर प्रकाश पड़ता है वह नहीं धुलता।
सूखने के पश्चात इस स्क्रीन के चारों तरफ़ बचे हुए खाली हिस्से पर टेप से पेस्टिंग की जाती है और कब्जे से क्लिप, कब्जे बोलते हैं क्लिप को, की सहायता से इसे एक मेज पर कस देते हैं। अब पिन अप पिनिंग के छापने वाले कागज़ को नीचे रखकर इसके फ्रेम के ऊपर साई डालते हैं और इस साई को एक रबड़ की पट्टी स्क्यूजी से दबा लेकर एक तरफ़ से दूसरी तरफ़ खींचते हैं। मैंने भी आपको बताया है, फ्लावर बनाया और फ्लावर पर हमने साई लगा दी और फिर स्क्यूजी एक वाइपर की तरह होती है, उसको ऐसे खींचो तो जो आपका प्रिंट है, आपने डिज़ाइन बनाया है स्क्रीन पर, वो आपके पेपर या क्लॉथ पे आ जाएगा। एक तरफ़ से दूसरी तरफ़ को खींचा जाता है, जिससे साई स्क्यूजी के दबाव पाकर कपड़े से नीचे कागज़ पर आकर छप जाती है। जो इसमें साई का यूज़ होता है, वो साई का है, इसमें ना कितने ही कलर की साई का हम यूज़ कर सकते हैं। जो पहली साई का नाम है, वो है वाइनो sign matte metallic fluorescent glossy cal glossy. ये साई है जो screen printing में यूज़ होती है। ये साई का किस, कितनी साई का यूज़ कर सकते हैं और ये screen printing में साई यूज़ होती है। मैं एक बार और बता देती हूँ। वाइनोसाइन मेट मेटलिक फ्लोरोसेट ग्लासी केल ग्लासी। अब बात करते हैं जो स्क्रीन मुद्रण है उसकी क्या फ़ायदे हो सकते हैं और नुकसान। फ़ायदे ज़्यादा अच्छे हैं इसमें। इस विधि से सपाट सतह के अलावा बेलनाकार और विशेष सतह की पर छपाई की जा सकती है। इससे आप क्या कर सकते हो, screen printing से पेपर पे छपाई कर सकते हो, ग्लास पे भी कर सकते हो, कंच पे और धातु पे भी कर सकते हो। प्रिंटिंग के लिए अलग अलग रंगों का प्रयोग इसमें कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात है इसकी छपाई ओपेक ओपेक होती है अपारदर्शी। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ओपेक क्या होता है। ओपेक एक पारदर्शी होता है। साई आपके ओपेक यानी कि पारदर्शी होने के कारण गहरे रंग को छपाई की एक बार में नहीं अच्छी तरह से की जा सकती है। इसमें प्रिंटिंग करने से साई ज़्यादा और गाढ़ी लगती है, जिससे कुछ उभार पैदा होता है, इसलिए इसे मुद्रित सामग्री सुंदर चमकीली होती है। इसमें कुछ फॉल्ट्स भी हैं कि स्क्रीन मुद्रण करने से ये फॉल्ट्स हो सकते हैं। एक तो ये विधि बहुत महँगी है, क्योंकि महँगी इसलिए है क्योंकि आप एक डिज़ाइन एक ही बार यूज़ कर सकते हो, दोबारा नहीं उस पर कर सकते। जितने रंगों की छपाई करनी होती है उतने ही स्टेनलेस का प्रयोग करना पड़ता है।